नमस्कार स्वागत है आपका उत्रखंड की खबरों में मैं हूँ आपके साथ सुमन पार विधान सभा चुनाओ 2022 के लिए लंबे इंतजार के बाद ही कॉंग्रेस ने शनिवार देर रात तिरपन उमिद्वारों की लिस्ट जारी कर दी है उत्रखंड के ही मुख्य मंदरी बुश्कर सिंग धामी के खिलाफ खटीमा विधान सभा सीट से ही आपको बता दे कि कॉंग्रेस नहीं भूवन चंद्रकापडी को ही उमिद्वार बनाया है और नेता पर्तिपक्ष की जिमेदारी सम्हाल रहे प्रितम सिंग पर एक बार फिर भरोसा जताते हुए कॉंग्रेस ने उन्हें चकराता विधान सभा सीट से उमिद्वार बनाया है कॉंग्रेस पर्देश अधियक्ष गडेश गोदियाल श्री नगर विधान सभा सीट से चुनाव लड़ेंगे और आपको बता दे कि भाजपा ने दो दिन पूर्व ही 49 परतियाशों की ही लिस्ट जारी कर दी थी और तभी से ही कॉंग्रेस उमिद्वारों के नामों का इंतर्जार चल रहा था और कॉंग्रेस हाई कमान को मनाने और नाम काठने के डर से ही पिछले कई दिनों से कॉंग्रेस उमिद्वार दिल्ली में देरा डाले हुए थे अब दिल्चस्प ये होगा कि भाजपा और कॉंग्रेस पार्टियों के ही परतियाशियों की दूसरे लिस्ट कब जारी करती है और कॉंग्रेस ने भी शुकरवार को 55 सीटों के लिए ही उमिदवारों के नाम ते कर दिये वहीं सूतरों के अनुसार, फिलहाल राम नगर, लाल कुवा, हल्द और काला ढूंगी, लेंस डोन और चोबट खाल और डोई वाला और दोन केंट समेद 15 सीट पर ही चर्चा जारी है माना जा रहा है कि पहली लिस्ट शुकरवार देर रात ही जारी कर हो सकती है लेकिन हुई नहीं वहीं आपको बता दे कि शुकरवार को पूर्वर राष्टिय अधियाक्षे राहुल गांधी की मौजूदगी में ही केंद्रे चुनाव समीती की बैठक में विवाद वाली 15 सीटों पर सहमती बन गई देश भर में सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस के पतन और राज में ही कम हो रहे जनाद देश को ही लेकर उत्राखन के पूर्वर मुखे मतरी हरीश रावत ने खुल कर बात की है उन्होंने कहा कि कभी बल्ले बाज भी आउट ओफ फॉर्म में ही चले जाते हैं उन्होंने देश की जनता को ही आश्वस्त करते हुए कहा कि देश भर में ही कॉंग्रेस की भी फॉर्म जो है वो थोड़ी कम हो गई है इसे हम फिर से ही हासल कर अपने फॉर्म में आज जाए और सभी नहीं हरीश रावत को राम नगर से चुनाव लड़ने की मांग की है और नगर पालिका की ही चेर्मैन और कॉंगरस के परदेश महामंत्री का भी विरोध किया है। ब्लॉक में ही बीडिसी सदसे परधान और यूद कॉंगरस से जुड़े कारेकरताओं की बैठक हुई। ना देने पर निर्दलिय चुनाव लड़ने की बात कही गई और जो गलत है। दोनों का ही पुर्जोर विरोध किया जाएगा। वही पूर्व सबादसद शिल्पपेंद्र बंसल ने बताया कि पूर्व मुखेमंत्री के चुनाव लड़ने से ही राम नगर की तस्वीर बदल जाएगे। लंबे इंतजार के बाद कॉंग्रस नहीं उत्राखंड विधान सबाद चुनाव के लिए अपने तिरपन परतियाश्यू की सूची जारी कर दी है। भाजपा 20 जनवरी को 49 परतियाश्यों के ही पहली सूची जारी कर चुकी है। के सभी नो सेटिंग्स विधाई को और जगह दी गई है। और खड़ीमा सीट पर ही मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी के खिलाफ पार्टी ने भुवन चंद्र कापडी को ही मैदान में उतारा है। और पहली सूची में तीन महिलाओं को मितबार बनाये गया है। कोविट संक्रमन के बीची चुनाव आयोग ने एक बार फिर से राजनीतिक दलों और परतियाशियों को रहाती है। और आयोग नहीं जहां 31 जन्वरी तक जन्सभा रैलियों को रोडशो पर रोक बढ़ाती है। वहीं ये तई कर दिया गया है कि एक फरवरी से ही 12 फरवरी तक राजनीतिक दल को लेकर ही या नेता अपनी जन्सभाय कर सकेंगे। और दूसरी और आयोग नहीं राजनीतिक दलों को खुले मैदान में अधिकतम 500 लोगों की मौजूदगी में वीडियो वाहन सही पर चार की एनुमती देती है। और लगातार बढ़ रहे कोविट संक्रमन के बीची चुनाव आयोग ने उत्रकंड में सब भी दलों और नेताओं की फिजिकल रैलियो रोड शो पर ही रोक 31 जन्वरी तक बढ़ा दी है। आज के बजाए 10 लोगों के ही साथ डोर टो डोर परचार की जो है वह अनुमती देरी है। वहीं आपको बता दें कि चुनाव आयों की और सिर्जारी गाइडलाइन्स के मताबिक कोई भी राजनेतिक देली या परतियाशी किसी भी खुले स्थान पर वीडियो वाहन या फिर सहाईता से परचार कर सकता है। अभी अधिक्तम 500 या उस मैदान की शमता से 50 परतिशत लोग ही शामिर हो सकेंगे। प्रोफेसर अश्वनी कुमार दला ने बताया है कि अस्पताल की समाने ओपीडी और सेवाएं समवार के लिए बंद रहेंगी और जबकि अमर्जेंसी सेवाएं को ही 24 घंटे संच्वालित किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इससे अलावा कैंसर ग्रसित पुराने मरीजों को ही किमोध्रेपी और रेडियो थ्रेपी सुविधा का लाब मिलता रहेगा। प्रोफेशर अस्वनी कुमार ने ये भी बताया है कि समाने मरीजों को ही टेली मेडिसन सेवा के तहत ही चिकित्सक्या प्रफॉर्मेंस की सीधा मिलेगी और चिकित्सक्या प्रफॉर्मेंस के लिए ही मरीजर टेली मेडिसन सेवा के फोन नंबरों पर ही संपर कर सकते हैं। और एम्स प्रिशासन नहीं लोगों से मास्क समाजिक दूरी और सैनिटाइजिंग करने का भी निर्ने लिया है उत्राखण में शनिवार को ही करोना के 4749 नए मरीज मिले हैं और 7 संक्रमितों की मौत हो गई है इसके साथ ही राज में ही करोना के कुल मरीजों की संख्या 3,96,000 के पार कर गया है और इतना ही नहीं स्वास्ति विभाग के बुलेटन के नुसार कहा जा रहा है कि शनिवार को ही देहरादून में 1802 अलमोडा में 143 बागेश्वर में 102 इस्चमोली में 243 चंपावत में 112 हरिद्वार में 607 और नैनिताल में 565 पोड़ी में और इसके साथ ही राजे में कुरोना संक्रमण से मरने वालों के संख्या 7,475 हो गई है शनिवार को राजे में ही संक्रमण की दर 12.48 परतीशत जबकि मरीजों के ठीक होने की दर 8 में हो गई है और इसके साथ ही आपको बता दे कि शनिवार को ही 38,000 के करीब सैंपलों की रिपोर्ट भी आई है जबकि 28,000 के करीब सैंपल जाज के लिए भीजे गए है राजे भर में शनिवार को ही 2712 मरीजों को ठीक होने के बाद अस्पतालों और होम आईसोलेशन में डिस्चार्च किया गया जिसमें राजे में ही एक्टिव मरीजों के संख्या भी लगातार बढ़ी है उत्राघंड में शनिवार रात भर मैदानी इलाकों में बारिश और पहारी इलाकों में बरफबारी होती रही जिसके बाद अब अकडाके की ठंड बढ़ गई है राजधानी देहरा दून में भी सहीत राजे भर में रविवार को भी मौसम खराब बना हुआ है वहीं आपको बता दे कि चकरादा, मसूरी, डनौली, ओली, सहीत, लगभग सभी उचाई वाले इलाकों में बरफबारी हो रही है और रविवार सुभा कुछ देर जब बादल हटे तो देहरा दून से बरफ से धकी वादियों का नजारा साब दिखा लेकिन फिर से बादल छा गए, नैनिताल की उची चोटियां भी बरफ की सफेद चादर से धक गई है चमोली, रुदर परियाग और उतरकाशी, पितोरा, गड़ सहीत, अन्ने जिलों में भी उचाई वाले लाकों में बरफ से धके हुए नजर आ रहे हैं और हाईवे, फूल चटी और राडी टॉप से में ही बंद रहा और इसके साथ ही आपको बता दे कि मार्ग खोलने के परियास फिलाल किया जा रहे हैं और बारिश बरफ बारिश सही रवाई घाटी में भी जिला मुख्याले से संपर्ग कट गया है गीट पटी के बारह गाओं का भी तैसील मुख्याले से संपर्ग कट गया